Hello student, welcome to Prince Civil Service. और आज से हम स्टार्ट करें अपनी एक न्यू सीरीज जो कि है ज्योग्राफी कॉन्सेप्ट थ्रू एमसीक्यूज। इसके अंदर हम क्या देखेंगे, सबसे पहले हम ये, अ, जो क्वेश्चंस है उनकी लैंग्वेज क्या है वो देखेंगे, फिर उसके बाद उस क्वेश्चन को आंसर करने के लिए आपको क्या-क्या चीजें पता होनी चाहिए वो देखेंगे, प्लस उसके साथ क्या-क्या चीजें हम और इसके अंदर एड ऑन कर सकते हैं वो सारी चीजें हम इसके अंदर ऐड, अ, देखने वाले हैं और सीखने वाले हैं। तो this is the very first question. This question is related to, this question is related to river, ठीक है। अब यहाँ पे क्या किया गया, there are certain uh, there are certain features is mention here need to be identify कि ये जो रिवर है कौन से, uh, पर्टिकुलर यहाँ पे ऑप्शंस है, रिवर तापी, कावेरी, महानदी, गोदावरी, इनमें से किसका ये राइट आंसर है। तो इस क्वेश्चन को आप, मैं थोड़ा साइड में खड़ा हूँ, एक बार, uh, रीड आउट कर लीजिएगा पॉज करके। हम स्ट्रेट फॉरवर्ड मूव करते हैं कि इस क्वेश्चन को करने के लिए या फिर UPSC में अगर ऐसा क्वेश्चन आता है व्हाट इज UPSC एक्सपेक्टिंग और वो क्या-क्या चीजें आपकी चेक कर रही है इस क्वेश्चन को ही पूछ के। So the very first is the river forms a delta. तो you must have the idea related to delta. Delta होता क्या है, कैसे बनता है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट, होस्ट कोरिंगा मैनग्रोव। तो they are looking, uh, the concept mangrove, means आपको पता होना चाहिए मैनग्रोव क्या होता है, इकोटोन, इको स्पीसी, जो एज स्पीसी होती है वो पता होना चाहिए। Next, there are the name of, uh, certain rivers like, uh, Parva, uh, Indravati, and the last word is mention as a tributary. तो you must have the idea what do mean by tributary and what is distributary, ठीक है। Next here, uh, it is the statement makes the boundary between the state of Telangana and Maharashtra, ठीक है। तो इन तीन पॉइंट्स को हम यूज करके तकरीबन 10 से 12 कॉन्सेप्ट्स को आज पढ़ने की या समझने की कोशिश करते हैं कि ये जो, अ, जितने भी क्वेश्चंस आए हैं इससे रिलेटेड क्या-क्या चीजें हमें पहले से ही पता होनी चाहिए या फिर इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें क्या-क्या चीजें पता होनी चाहिए। ऑल्दो ये इजी कैटेगरी के अंदर आता है, कैसे इजी कैटेगरी के अंदर आता है, अगर आपको पता है इन सभी रिवर्स की लोकेशन कहाँ पे है, ठीक है। दूसरा आपको ये पता होना चाहिए कि तेलंगाना और जो महाराष्ट्र है इसकी लोकेशन कहाँ पे है। अगर इन दोनों की भी लोकेशन आपको पता है आप एग्जैक्ट अपने आंसर पे पहुंच जाओगे, जो कि इसका क्या है, गोदावरी है। आगे चलकर हम इसको प्रैक्टिकली एक्सप्लेन करेंगे स्टेप बाय स्टेप, ठीक है, ताकि आपको पता रहे। तो सबसे पहला पॉइंट क्या है यहाँ पे, मैनग्रोव क्या है। मैनग्रोव को समझने के लिए आपको एक कॉन्सेप्ट आता है किसके अंदर, एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी के अंदर। That concept is known as ecotone, ठीक है। इकोटोन के साथ साथ आपको कौन सा कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, एज स्पीसी। अब ये इकोटोन एज स्पीसी क्या होते हैं, यानी, अ, अगर आपको मैनग्रोव पढ़ना है वो आपको पता होना चाहिए। स्टेप बाय स्टेप देखते हैं। देखो क्वेश्चन आया है किसमें, ज्योग्राफी में, लेकिन नॉलेज किसकी चेक हो रही है आपकी, एनवायरमेंट की। देखते हैं क्या है ये। सबसे पहला कॉन्सेप्ट आता है इकोटोन। इकोटोन बेसिकली क्या है, एक इसका कीवर्ड है ट्रांजिशन जोन। ट्रांजिशन जोन मतलब ये क्या है, लैंड पार्ट है, ठीक है। जो शेड किया है, the shaded part is representing what, the shaded part is a land and there is a water body as well. So can you see up to this particular area, Both water body and land exist means in this particular section आपको दोनों चीजें मिल रही है। मैंने यहाँ पे कौन से कलर से शेड कर दिया है, पिंक कलर से। So this pink colour is having the, uh, characteristics of land as well as availability of water. तो ऐसे एरिया जहां पे दो इकोसिस्टम आपके मर्ज करते हो या फिर ट्रांजिशन जोन हो एक इकोसिस्टम से दूसरे इकोसिस्टम में जाने का, दैट इज नोन एज इकोटोन, ठीक है। सो यहां पे जो स्पीसी मिलती है that is known as edge species, ठीक है। और जो मैनग्रोव है, mangrove is a type of edge species, ठीक है। मैनग्रोव कैसी स्पीसी है, इट्स अ एज स्पीसी। तो क्वेश्चन यहां से भी बन सकता है why it is known as edge species, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे क्या बना रहा हूँ, लैंड, ठीक है, कहाँ मिल रही है लैंड के बिल्कुल कॉर्नर में, and for the corner the word is used edge. Same अगर ये वाटर बॉडी है, ठीक है, ये वाटर बॉडी के कहाँ पे मिल रहा है, एकदम कॉर्नर पे, ठीक है, that's why the word is edge species. तो very first concept we have understood here about the ecotone. Ecotone means it's a transition zone between land and water body, यानी दो इकोसिस्टम हो गए, जहां पे दो इकोसिस्टम ट्रांजिशन जोन शो करते हैं वहां पे क्या मिलेंगे आपको, एज स्पीसी, ठीक है। मैनग्रोव किसका एग्जांपल है, एज स्पीसी का, इसलिए यहाँ पे जो स्टेटमेंट लिखी हुई है अब आपको क्लियर समझ में आ जाएगी। ट्रॉपिकल ट्रीज, कौन से ट्री है, ट्रॉपिकल। देखेंगे ट्रॉपिकल का वर्ड का मीनिंग क्या है, ग्रोज इन वेट ग्राउंड। अब क्लियर समझ में आ गया, वेट ग्राउंड मतलब, वेट ग्राउंड का मतलब ये है, ये जो पूरा एरिया है कैसा है, वेट ग्राउंड है इसका, यानी कि यहाँ पे मैनग्रोव ग्रो करेगा, ठीक है, इसलिए इसका ग्राउंड कैसा है, वेट। एंड किस टाइप के ट्री है ये, ट्रॉपिकल ट्री है। और इसकी जो, अ, कुछ रूट्स है कहाँ पे आती है, ग्राउंड के ऊपर आती है, and these roots are known as pneumatopore. अब यहाँ पे क्वेश्चन आ सकता है why roots are coming outside the water body, क्योंकि देखो ये वाटर कैसा है, थोड़ा सा, अ, यहाँ पे मिक्सिंग है किसका, अ, जो ओशनिक वाटर है उसका sea water plus river water दोनों मिक्स होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे होगा क्या कि जो ट्री है, या, अ, ट्री जो हम यहाँ पे कंसिडर करें मैनग्रोव, उसको क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए। So for the sake of oxygen जो रूट्स है वो कहाँ आना स्टार्ट होंगे, अबव, कहाँ अबव, अ, कहाँ पे आएंगी, ये जो वाटर बॉडी है इससे ऊपर आके रूट्स डेवलप होंगे, और इन रूट्स के ऊपर क्या मिलेंगे, यहाँ पे आपको पोर्स मिलते हैं, that is known as pneumatopore, ठीक है। तो यहाँ पे हमने एक कॉन्सेप्ट क्या पढ़ लिया है, एक कॉन्सेप्ट हमने देखा है कि मैनग्रोव क्या होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट क्या पता होना चाहिए इसके साथ साथ कि जो कोरिंगा मैनग्रोव है ये किस तरीके का इकोसिस्टम शो करता है, इट शोज एस्चुरियन इकोसिस्टम। अब ये एस्चुरियन इकोसिस्टम क्या होता है, ये एक ऐसा पर्टिकुलर ट्रांजिशन जोन है जहां पे आपको स्वीट एंड सॉल्टी वाटर दोनों मिक्स होते हुए दिखते हैं। So fresh water from stream, stream से यानी रिवर की बात हो रही है, मिक्स विद सॉल्टी वाटर कहां का, ओशन का, ठीक है। Is it clear? Next concept आपको क्या पता होना चाहिए, रिलेटेड टू ट्रिब्यूटरी, जो हमने क्वेश्चन के अंदर डिस्कस किया था। अब ट्रिब्यूटरी का मतलब क्या होता है, जैसे ये हो गई आपकी मेन रिवर, इस मेन रिवर के अंदर जो इसकी क्या आती है दूसरी, यू कैन से, Hindi में इसको बोलते हैं सहायक नदियां, जो रिवर्स इसके अंदर आके आके ड्रेन हो रही है या फिर अपना पानी कहाँ शेयर कर रही है इस पर्टिकुलर रिवर के अंदर, तो these rivers are known as, these rivers are known as distributary और ट्रिब्यूटरी। Answer is tributary. सो अब यहाँ पे दूसरा पॉइंट अगर कनेक्ट करना चाहो, you can connect the drainage system, ठीक है। जैसे ये हो गई मेन रिवर, मेन रिवर के साथ कौन सी रिवर किस एंगल से आके कनेक्ट हो रही है, it will create what a different type of pattern. So जैसे ये पैटर्न है कैसा बन रहा है, dendritic type of pattern. So with the help of tributary we can understand which type of drainage system is it, और जो ये रिवर है वो छोटी है बड़ी है, मींस इट्स अ मेजर रिवर और it's a minor river. Tributary clear. So next is distributary. Distributary is also known as river bifurcation. River bifurcation मतलब ये एक सिंगल रिवर जा रही है, ठीक है, लेकिन जो लास्ट स्टेज होता है, लास्ट स्टेज मतलब रिवर की तीन स्टेज होती है, इसको हम कंसिडर कर रहे हैं यूथफुल स्टेज, ये कौन सी हो गई मैच्योर स्टेज, और ये कौन सी हो गई ओल्ड एज। तो यहाँ पे हमने कौन सा स्ट्रक्चर या फिर कौन सा टाइम ले रहे हैं, मैच्योर से ओल्ड एज के अंदर जब जाते हैं तो उसमें क्या होता है, रिवर के पास सेडिमेंट्स है वो क्या होंगे, डिपॉजिट होंगे। अब ये जो डिपॉजिशन है क्या बनाएगा यहाँ पे, ब्रांचिंग क्रिएट करेगा, यानी कि सिंपल एग्जांपल देखते हैं। लेट सपोज ये आपकी एक सिंगल रिवर है, ठीक है, ये क्या शो कर रही है, सिंगल ब्रांच, लेकिन रिवर लास्ट में कहां पे पहुंच रही है, ओल्ड एज में। ओल्ड एज में यानी इसके पास जितने भी सेडिमेंट है वो क्या होना स्टार्ट होंगे, यहाँ पे डिपॉजिट होंगे। अगर यहाँ पे सेडिमेंट डिपॉजिट होंगे तो क्या होगा, यहाँ पे ये जो सिंगल थी किसमें हो गई, डबल ब्रांचेस में। एंड समटाइम व्हाट हैपेंस, ये जो मेन ब्रांच है उसी से एक अलग ब्रांच यहाँ पे फ्लो होना स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। जैसे हुगली रिवर कहां से अलग होती है, ये ये बाइफर्केट होती है गंगा रिवर से, ठीक है। ये किसका एग्जाम्पल हो गया, डिस्ट्रीब्यूटरी का एग्जाम्पल हो गया। तो अभी हमने कौन सी दो चीजें देखी, we have seen right now two basic concept related to tributary, second is related to the distributary. अब लगे हाथ एक एक और पॉइंट यहाँ पे कवर कर लेते हैं, that point is related to the river, क्योंकि आगे चल के हमें डेल्टा पढ़ना है, तो डेल्टा कैसे बनता है <clears throat> ये हमें पता होना चाहिए। तो this particular structure is showing what the entire cross section of uh, land mass. So from here river is going to be start. तो जहां पे भी मैंने ये क्रॉस सेक्शन, ये जो व्हाइट लाइन क्रॉस की है, ये किसको शो कर रही है, it is representing the youthful stage of river, ठीक है। इसके बाद स्लोप क्या हो गया, कम हुआ है, तो यहां से ये रिवर किसके अंदर आ गई है, मैच्योर स्टेज के अंदर। And up to this point This is known as mature stage, ठीक है। सो हिंदी में इसको बोलते हैं युवावस्था, इसको बोलते हैं जीर्णोवस्था, और लास्ट में जो आती है कौन सी, ओल्ड एज, इसको बोलते हैं प्रौढ़ अवस्था, ठीक है। यहाँ से जो सी लेवल प्लस जो लैंड है दोनों का लेवल क्या हो गया, बराबर हो गया। तो ओल्ड एज में यहाँ पे मेन काम क्या होता है, deposition. In youthful the main task of river is erosion, यानी कि यहाँ पे मेन कार्य मींस मेन टास्क क्या है रिवर का, इरोजनल एक्टिविटी परफॉर्म करना, और यहाँ पे क्या करना, डिपोजिशन। मीनिंग यहाँ से रिवर अपने साथ क्या लेके आ रही है, सेडिमेंट, ठीक है, क्योंकि स्पीड ज्यादा है, और ये सेडिमेंट फिर लास्ट में जाके क्या होंगे, यहाँ पे डिपॉजिट होंगे। जो सेडिमेंट यहाँ पे डिपॉजिट हो रहे हैं इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, डेल्टा बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम, डेल्टा। इसको चाहो तो इस तरीके से आप थ्री डी डायग्राम के अंदर भी डेवलप करके देख सकते हो इस तरीके से, ठीक है। ये हो गए, यहाँ से, यहाँ से ये पूरी रिवर डाउनवर्ड मूव कर रही है, सॉरी ये पूरी <laughs> रिवर क्या कर रही है, डाउनवर्ड मूव कर रही है। एंड यहाँ से फिर लास्ट में कौन सा प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा, the process of deposition is going to be start. अब ये कौन से टाइप का डेल्टा बनेगा, एस्चुरी बनेगा, बर्ड फुट डेल्टा बनेगा, कौन से टाइप का डेल्टा बनेगा, या आगे अगर कोई इस तरीके से रिलेटेड कोई क्वेश्चन होगा हम डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट और क्या यहाँ पे हमारे पास है, हाँ रिवर की बात कर रहे हैं तो रिवर से रिलेटेड दो वर्ड आते हैं, एक आता है कैचमेंट एरिया और एक आता है river basin. River basin basically क्या है, जहां पे रिवर प्लस उसकी ट्रिब्यूटरी, ठीक है, रिवर प्लस उसकी ट्रिब्यूटरी हो गया क्या, रिवर बेसिन। कैचमेंट एरिया जो उसकी मेजर रिवर है, ठीक है, उसके एरिया को हम मेजरली क्या बोलते हैं, नॉट वाटरशेड, उसको कैचमेंट एरिया बोलते हैं। यानी कि अभी हमने दो वर्ड देखे, एक है रिवर बेसिन, रिवर बेसिन के अंदर हमने क्या देखा है, एरिया किसका, river and is tributary called drainage basin, and river basin is made up of many different watershed. अब इसको समझते हैं, उससे पहले आपको वाटरशेड का मीनिंग पता होना चाहिए। देखो वाटरशेड का मतलब क्या होता है, <clears throat> ये व्हाइट लाइंस दिख रही है डॉटेड डॉटेड, मीनिंग अगर यहाँ पे क्लाउड है, इस क्लाउड से अगर रेनफॉल होती है, ये कहाँ पे आके मर्ज होगी, इस पर्टिकुलर एरिया में। यहाँ पे भी अगर बारिश होगी तो इस पर्टिकुलर रिवर के अंदर ये क्या होके मर्ज हो रही है। यानी कि जो ये वाटरशेड है, वाटरशेड का मतलब अगर कहीं पे भी ऑल ओवर इंडिया में बारिश होती है, वो बारिश का पानी कहाँ जाएगा, वो कौन डिसाइड करता है, वाटरशेड ही डिसाइड करता है, ठीक है। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट क्या पता होना चाहिए आपको, ये कुछ बेसिक क्वेश्चन है आपसे पूछे जा सकते हैं कि जो रिवर के एजिस है उसको क्या बोलते हैं, सिंपल सा आंसर है बैंक बोलते हैं उसको। उसके बाद रिवर की डायरेक्शन के अकॉर्डिंग हम जो स्ट्रीम्स होते हैं उनको नाम देते हैं, जैसे अपस्ट्रीम हो गया, डाउन स्ट्रीम हो गया, ये नाम देते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे हम जो रिवर के मेन फीचर्स है या आने वाले कुछ लेक्चर्स अगर इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन हमें दिखता है तो वो हम देखेंगे। रिवर का मेन फीचर क्या होता है, इरोजनल फीचर और डिपोजिशनल। इरोजनल फीचर के अंदर हमें क्या मिलेंगे, interlocking spur, meander, oxbow lake, V shape और वाटरफॉल, ये देखने को मिलते हैं। बनते कैसे देखेंगे अपकमिंग लेक्चर्स के अंदर। नेक्स्ट डिपोजिशनल फीचर जैसे अभी डिस्कस किया था, Delta, flood plain and levees. तो ये सारी इंफॉर्मेशन आपको बैकग्राउंड में पता होनी चाहिए किसको आंसर करने के लिए, जो क्वेश्चन अभी आपके पास आया था। जी हाँ, इतनी सारी आपके पास बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन चाहिए तभी आप UPSC का वो पर्टिकुलर क्वेश्चन आंसर कर सकते हो। ठीक है, ये मैप है, ऑल्दो ये आपको नहीं दिख रहा होगा, तो इसका एक अल्टरनेट है जो हम यहाँ पे, अ, ड्रॉ करने वाले हैं। देखो, जब भी कोई भी इस तरीके की स्ट्रक्चर आती है, हमेशा क्या करो, उसको मैप के ऊपर पोर्ट्रेट करने की कोशिश करो ताकि ईजी रहेगा। अब देखो, इसके साथ साथ हम, अ, तीन और कॉन्सेप्ट पढ़ लेते हैं ताकि हमारे यहाँ पे जो दस बारह कॉन्सेप्ट है, अ, एक ही क्वेश्चन के साथ हमारे स्ट्रेंथन हो जाए। सबसे पहले कॉन्सेप्ट आता है द ग्रेट वाटर डिवाइड। कौन सा कॉन्सेप्ट है? The great water divide of India. अब ये क्या है, देखो इसको हम क्या बोलते हैं, वेस्टर्न घाट। इसको हमने क्या बोला है, सतपुड़ा। इसको हमने क्या बोला है, विंध्या। ये क्या हो गई है, अमरकंटका। एंड ये कौन सी स्ट्रक्चर है, अरावली है। अब देखो, मॉनसून जब भी आता है वो हमेशा कितने पार्ट्स में बाइफर्केट हो जाता है, दो पार्ट के अंदर। एक बोला जाता है अरेबियन और दूसरा कौन सा पार्ट है, बे ऑफ बंगाल। ठीक है, तो अब ये जो great water divide of India है, ये क्या करेगा, अरेबियन को यहाँ पे जाने से रोकता है। ठीक है, so what do you mean by the great water divide? Means it will divide entire India into west and east part. ठीक है, so this is the simplest concept related to the great water divide of India. ठीक है, अब यहाँ पे रिवर ड्रॉ करते हैं। सबसे पहली रिवर कौन सी है, तापी रिवर है। तो ये कौन सी रिवर हो गई, नर्मदा रिवर है, ये तापी नहीं है, ये है तापी रिवर। जो दूसरी मैंने ड्रॉ की है ये कौन सी हो गई, तापी रिवर। और नेक्स्ट कौन सी रिवर है, महानदी है। तो ग्रीन कलर से ड्रॉ करते हैं महानदी। ये कौन सी रिवर हो गई, महानदी। अब यहाँ पे देखो, जो थर्ड पॉइंट था, मैंने बोला था कि अगर आपको महाराष्ट्र और तेलंगाना के बारे में पता है तो इजीली आप इसको आंसर कर दोगे। क्या तेलंगाना यहाँ आता है? आंसर इज नो। क्या तेलंगाना यहाँ आता है? Answer is no. तो जो तापी है वो भी आंसर नहीं है और जो महानदी है वो भी आंसर नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट कौन सा है आपके पास, कावेरी। कावेरी को ड्रॉ करते हैं। ये लोकेशन क्या है, कावेरी की है। ठीक है, अब जो कावेरी है, क्या कावेरी महाराष्ट्र को टच करती है? ठीक है, ये सिर्फ कर्नाटका के, कर्नाटका हो गया या फिर सदर्न पार्ट के अंदर ही है। सो जो कावेरी है वो भी आंसर में नहीं है, क्योंकि जो थर्ड पॉइंट है उसके अंदर हमने क्या देखा है कि ये पर्टिकुलर रिवर कहाँ पे, महाराष्ट्र और तेलंगाना के बीच में क्या बना रही है, बॉर्डर बना रही है। तो हेंस आपका आंसर कौन सा हो गया, गोदावरी। ठीक है, तो जैसा इस वीडियो के अंदर हमने देखा था कि जो ये आंसर है, जो पॉइंट नंबर थर्ड अगर आपको पता है इजीली आप आंसर पे पहुंच जाओगे। लेकिन यहाँ पे हमारा मेन लॉजिक क्या है, सिर्फ आंसर के ऊपर पहुंचना नहीं, उस तक पहुंचने के लिए और क्या-क्या कॉन्सेप्ट हम ऐड कर सकते हैं। तो वापस आते हैं, गोदावरी का ये बेसिक डिटेल है। देखो यहाँ पे एक मेन पॉइंट है, बुक के अंदर ना गोदावरी को लिखा हुआ है दक्षिण गंगा, ये थोड़ा सा ना गलत हो सकता है ये पॉइंट। कैसे? क्योंकि उसी बुक में आगे लिखा हुआ है वृद्ध या वृद्धा गंगा, इसका मतलब होता है ओल्ड गंगा, ठीक है। दक्षिण गंगा का मतलब है साउथ ऑफ या फिर साउथ की Ganga, means the Ganga of south, ये होना चाहिए लिटरल मीनिंग। तो अगर कभी भी ऑप्शन आता है तो हमेशा आप वृद्ध गंगा यही आप चूज करें, क्योंकि जो दक्षिण गंगा है, दक्षिण गंगा का जो मेन लॉजिक है वो ये है कि <clears throat> इस रिवर को हम सेक्रेड रिवर यानी कि सबसे पवित्र रिवर मानते हैं, और नदर्न इंडिया की पवित्र रिवर कौन सी है? गंगा। तो कावेरी रिवर है जिसको हम सबसे पवित्र रिवर मानते हैं, क्योंकि इसके रिलेटेड कुछ माइथोलॉजी भी है। ये माइथोलॉजी ये है कि जैसे एक बार इंस्टेंस है एज पर सम सोर्सेस कि साउथ इंडिया के अंदर बहुत लंबे टाइम तक क्या था, ड्रॉट था। तो यहाँ से एक ऋषि जाते हैं एंड जो नदर्न साइड है गंगा, वहाँ से अपने कमंडलू के अंदर गंगा को लेके आते हैं एंड यहाँ पे वो एक जगह पे रेस्ट करते हैं, ठीक है। लेकिन गणेश जी को क्या लगता है कि अगर ये ज़्यादा देर तक रेस्ट करेंगे तो जो इनका कार्य है वो पूरा नहीं हो पाएगा। तो गणेश जी ने कौवे का रूप लेके उनके कमंडलू को यहाँ पे आ, क्या बोल सकते हैं कि किया या फिर उसमें से पानी को बाहर निकाला। तो वहाँ से फिर कौन सी रिवर स्टार्ट हुई है? कावेरी रिवर। ये है स्टोरी ऑफ माइथोलॉजी। तो कहने का मतलब है जो सेक्रेडनेस है यानी जो पवित्रनेस है, जो पवित्रता है वो किसके साथ रिलेटेड है, वो कावेरी रिवर के लिए एक्सप्लेन की जाती है, ठीक है। सो आई थिंक इससे रिलेटेड कोई कंफ्यूजन नहीं होगी, ठीक है। क्योंकि देखो अगर आप खुल्लर की बुक देखते, देखते हो या फिर और भी कोई रेफरेंस देखते हो, उसके अंदर क्या लिखा जाता है, वृद्ध गंगा और दक्षिण की गंगा, कॉन्सेप्ट गलत हो जाता है, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा आप रेक्टिफाई कर लेना। नेक्स्ट ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है, जैसे यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, नासिक से स्टार्ट होती है और किस पॉइंट से स्टार्ट होती है, इसके लिए मैंने आई थिंक मैप लगाया हुआ है, यहाँ से क्लियर हो जाएगा। देखो यहाँ से स्टार्ट हो रही है त्र्यंबकेश्वर से, ठीक है, से होते हुए यहाँ तक and last Bay of Bengal के अंदर ये ड्रेन हो रही है। और क्या यहाँ पे क्वेश्चन आ सकते हैं, 2019 में ये थी जो सह्याद्री हिल है उसकी picture, and with in two year यहाँ पे जितने भी फॉरेस्ट है उनको क्या किया गया, कट डाउन किया गया एंड यहाँ पे माइनिंग एक्टिविटी स्टार्ट हुई है। तो इसके लिए एक कैंपेन चलाया गया था सेव सह्याद्री के नाम से, ठीक है। <clears throat> सो ये था हमारा आज का क्वेश्चन जो हमने पूरा डिटेल में, इतनी डिटेल में आज तक हमने किसी भी क्वेश्चन के ऊपर नहीं किया, क्योंकि यहाँ पे हमने तीन से चार चीजों को लिंक किया। सबसे पहले डेल्टा क्या होता है वो देखा है, यानी कि जो ओल्ड एज है उसमें डिपोजिशनल टास्क होता है उसको हम बोलते हैं डेल्टा। नेक्स्ट हमने क्या देखा है, ट्रिब्यूटरी और डिस्ट्रीब्यूटरी में क्या फर्क है। उसके बाद मैनग्रोव क्या होता है, इकोटोन होता है, एग्स, एज स्पीसी होती है, ये क्या होते हैं इसको हमने डिटेल में देखा है। नेक्स्ट ये तापी रिवर, कावेरी, महानदी, इनको समझने के लिए इसके हमने हैंड रिटन डायग्राम बनाया है पूरा, ठीक है। सो आज का जो लेक्चर है काफी ज्यादा हमने यहाँ पे कनेक्ट किया बहुत सी और टॉपिक्स के साथ, ठीक है। सो इस लेक्चर के साथ हम इस वीडियो को एंड करते हैं। नेक्स्ट हम न्यू कोई दूसरा क्वेश्चन देखेंगे और उसके अंदर हम क्या-क्या हम और दूसरे कॉन्सेप्ट को ऐड ऑन कर सकते हैं उसको फिर हम आगे फर्दर कंटिन्यू करेंगे। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही, कीप वॉचिंग।